Hello friend, good morning. आज है टेंथ october, तो चलिए देखते हैं आज का current affairs of the day देखते हैं। UK and India permitted each other. जी हाँ, इंडिया और यूके में अब ट्रैवलिंग आसानी से की जा सकती है और कोविशील्ड जो वैक्सीन को कभी यूके ने बैन किया था उसे अलाउ कर दिया है और साथ में अब 10 दिन तक क्वारंटाइन होने की आवश्यकता नहीं है, यानी इंडिया और UK easily travel to each other country. चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं जो कि कल का सवाल था। World space week is held. तो वर्ल्ड स्पेस वीक जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है फोर्थ october से टेंथ october. तो ध्यान रखें, world space week recently celebrated on fourth October to tenth October and the country is Pakistan. This year selected for celebration of the week world space week. और इस बार का थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, विमेन इन स्पेस। ध्यान रखें, विमेन इन स्पेस इस बार का थीम है। आगे बढ़ते हैं, current affairs सीरीज में आपका स्वागत है। Question number one, ISRO receive heaviest semi cryogenic propellant tank from. देखिए, इसरो ने भी हाल में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टैंक रिसीव किया है और ये जो टैंक है ये बनवाया गया है एच ए एल यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड के द्वारा। इसरो और एच ए एल का बहुत ही अच्छी लिंक है, दोनों ही एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और एच ए एल इसरो के बहुत सारे प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करता है। अभी हाल में ये जो टैंक है जिसका नाम है सेमी क्रियोजेनिक प्रोपेलेंट टैंक, ये एक्चुअली में इस्तेमाल किया जाएगा M K three launch vehicle में। ठीक है, तो ये एक फ्यूचर मिशन के लिए लिया जा रहा है ये टैंक जिसका नाम है सेमी क्रियोजेनिक प्रोपेलेंट टैंक। ये लिया जा रहा है एच ए एल से और कौन ले रहा है? जी हाँ, इसरो इसे ले रही है। क्वेश्चन नंबर टू पे आएंगे। नोबेल प्राइज़ फॉर पीस मिल गया है। ये जो प्राइज़ है ये दिया गया है मैरिया एंगेलिटा एंड दिमित्री मुराटेव। तो देखिए इसका आंसर है दोनों को ही मिला है, मैरिया एंगेलिटा एंड दिमित्री मुराटेव। ये नोबेल प्राइज़ फॉर पीस, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। देखते हैं नोबेल प्राइज़ फॉर पीस 2021 किस लिए दिया गया है। तो मैरिया रेसा को दिया गया है जर्नलिज्म के फील्ड में, क्योंकि इन्होंने अपने पेपर के थ्रू फिलीपीन में डेमोक्रेटिक फ्रीडम एंड एक्सप्रेशन की बात की है। तो right to freedom and expression पे इन्होंने बहुत सारे काम किए हैं और इसीलिए जर्नलिस्ट मैरिया एंगेलिटा रेसा को दिया जाता है Nobel prize for peace. Nobel prize for chemistry, for medicine, for physics सारा कुछ अवेलेबल है, आपको इसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और नहीं तो आप प्लेलिस्ट आकर देख सकते हैं।
देखिए मैरिया एंगलेटर रेसा जो है वो अमेरिकन जर्नलिस्ट है, अमेरिकन फिलिपियन जर्नलिस्ट है। फिलिपीन में इनका जन्म हुआ था और इन्होंने फिलिपीन में फ्रीडम एंड एक्सप्रेशन पे बहुत सारा काम किया है। साथ में ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि अभी हाल में world freedom prize, world press freedom prize जो कि एक इम्पॉर्टेंट प्राइज़ है, यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है, वो इनको मिला है। तो ये आप ध्यान में रखें। आगे बढ़ते हैं। देखिए डिमिट्री मुराटेव, डिमिट्री मुराटोव जो है वो रशिया के जर्नलिस्ट हैं। तो सबसे बड़ी बात कि ये रशिया के जर्नलिस्ट हैं। दूसरी इम्पॉर्टेंट कि ये किस न्यूज़पेपर से बिलोंग करते हैं, तो ये बिलोंग करते हैं नबोया गैजेटा से। नबोया गैजेटा न्यूज़पेपर से ये बिलोंग करते हैं। और रशिया में बिल्कुल ही डिफरेंट सिचुएशन है इंडिया से। इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है तो इंडिया में freedom of speech and expression काफ़ी वैल्यू रखता है और यहाँ पे बहुत सारे न्यूज़पेपर हैं जो आराम से काम करते हैं। किंतु रशिया और चाइना में ऐसा सिचुएशन नहीं है, वहाँ पे स्टेट कंट्रोल बहुत ज़्यादा है। तो ये जो जर्नलिस्ट है दिमित्री मोराटिव, इनकी जो न्यूज़पेपर है नोवोया गैजेटा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है क्योंकि ये freedom of speech and expression की बात करती है और ये स्टेट कंट्रोल में नहीं है। अभी तक ये जो न्यूज़पेपर है ये सिक्स लोगों को खोया भी है क्योंकि छः इनके जर्नलिस्ट को मार दिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो इस तरह का बहुत ही बुरा सिचुएशन है और इसमें भी ये अपना काम कर रहे हैं, इसलिए इनको दिया जा रहा है नो डेमोक्रेसी के लिए और पीस के लिए ये Nobel peace prize. Nobel peace prize बहुत इम्पॉर्टेंट प्राइज़ है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि नोबेल पीस प्राइज़ कौन देता है, तो देखिए ये स्वीडन पार्लियामेंट नहीं देती है, ये जो प्राइज़ है इसे दिया जाता है नॉर्वे के द्वारा। ध्यान में रखें, नॉर्वे कंट्री इसको, इस प्राइज़ को देती है नोबेल पीस प्राइज़। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। Which company has acquired Air India by winning eighteen thousand crore bid. देखिए अभी हाल में एयर इंडिया को एक्वायर्ड कर लिया गया है। एयर इंडिया एरोप्लेन को जो पूरा एरोप्लेन है वो जो है अब पूरी तरह से आ जाएगा टाटा सन्स के अंतर्गत। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो Air India completely Tata Sons के अंतर्गत आ जाएगा और हो सकता है नाम भी चेंज हो जाए, तो अभी तक तो एयर इंडिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। मिशन कवच कुंडल प्रोग्राम है जो started in mission Kavach Kundal programme start किया गया है महाराष्ट्र में। ये प्रोग्राम क्या है थोड़ा जानते हैं। महाराष्ट्र गवर्नमेंट लाई है mission Kavach Kundal scheme to boost COVID nineteen vaccination in state. जी हाँ, कोविड नाइन्टीन का टीका जो लग रहा है उसका स्पीडअप करने के लिए, उस प्रोग्राम को बहुत जल्दी कवर करने के लिए कवच कुंडल प्रोग्राम लाया गया है। और आप लोगों ने भी वैक्सीन लगा लिया होगा, कंप्लीट वैक्सीनेशन प्रोसेस चल रहा है, तो दोनों ही डोज ज़रूर लगाएं। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
कवच कुंडल मिशन रिलेटेड है महाराष्ट्र से। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आएंगे, which is the Indian state has recently own seven indigenous product GI tag. कौन सी इंडियन स्टेट ने अभी seven indigenous product GI tag का हासिल किया है? तो देखिए वो जो राज्य है वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड में सात प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया है अभी हाल में, तो ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखें। उत्तराखंड, यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया। Okay, Uttarakhand gets GI tag for seven item. कौन कौन से आइटम है वो देख लेते हैं। कुमायूं चूड़िया आयल, मंसूरी राइस, भुटिया धान, भुटिया दान, भुटिया दान एक भुटिया कम्युनिटी है वहाँ पे जो कि दान देती है, उसको कहते हैं भुटिया दान। आइपन, आइपन क्या है? एक आर्ट है जो कि जनरली फ्लोर पेंटिंग कह सकते हैं, फ्लोर रंगोली जिसको कहते हैं, वो है आइपन। फिर रिंगल क्राफ्ट जो कि बैम्बो से बनाया जाता है, कॉपर प्रोडक्ट और थुलमा, ये सात प्रोडक्ट है जिसके कारण जीआई टैग दिया गया है उत्तराखंड को। तो याद रखें, कुमायूं चूड़िया आयल, मसूरी राइस, भुतिया धन, आइपन, रंगल क्राफ्ट, कॉपर प्रोडक्ट एंड थुलमा। यहाँ पे ये पिक बता रहा है रिंगल बैम्बो स्ट्रैंड के बारे में। देखिए कितना ब्यूटीफुल बनाया हुआ है बैम्बो से, इसको रिंगल कहते हैं। और आइपन क्या है? आइपन एक रंगोली आर्ट है जो कि उत्तराखंड में फेमस है, तो ध्यान रखें आइपन। टोटल की बात करें तो उत्तराखंड को मिल गया है 18 प्रोडक्ट में जीआई टैग, ठीक है। और पूरे इंडिया में जो सबसे ज़्यादा जीआई टैग दिया गया है वो मिला है कर्नाटका को। 47 आइटम्स पे जीआई टैग मिला है कर्नाटका को। कर्नाटका के बाद जो है वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु को 39 प्रोडक्ट में जीआई टैग मिला हुआ है, ठीक है। तो ध्यान रखिए उत्तराखंड को 18 प्रोडक्ट में मिला है, कर्नाटका को 47 में मिला है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। My port app has recently launch by, my port app अभी हाल में लॉन्च किया गया है किस मिनिस्ट्री के द्वारा? तो देखिए ये पोर्ट जो है वो लॉन्च किया गया है my port app ministry of shipping के द्वारा। ये आप गेस भी कर सकते हैं, कभी-कभी गेस भी किया जा सकता है। मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट ने लॉन्च किया है माई पोर्ट ऐप, और कौन है मिनिस्ट्री मिनिस्टर ऑफ पोर्ट? तो वो है सर्बानंद सोनोवाल। उन्होंने लॉन्च किया है माई पोर्ट ऐप, और इसका काम क्या होगा? ये डिजिटली मॉनिटर करेगा पोर्ट को। तो ये एक बहुत ही बड़ा स्टेप है, मॉनिटर किया जाएगा पोर्ट को, देखा जाएगा कि वो कैसा काम कर रहा है, और ये डिजिटली किया जाएगा। तो ये ऐप इंपॉर्टेंट है, my port app launch by ministry of shipping. Question number seven पे आएंगे। Swachh programme has recently launched by, स्वच्छ प्रोग्राम काफ़ी न्यूज़ में है, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। देखिए आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट हंड्रेड डेज प्रोग्राम लाई है ताकि पूरे स्टेट को क्लीन किया जा सके। तो clean the state programme start किया गया आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। हंड्रेड डेज प्रोग्राम है, काफ़ी अच्छी प्रोग्राम है ये। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Global multi dimensional poverty index has released by, अभी रिपोर्ट आया है 2021 का global multi dimensional poverty index, तो ये रिलीज़ किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा। ये ध्यान रखें, United Nation Development Programme and Oxford University ने ये रिपोर्ट रिलीज़ की है जिसका नाम है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। इस रिपोर्ट में बताया गया है 1.3 billion multi dimensionally poor people है। ये रिपोर्ट इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि most number of people suffering from multi dimensional poverty is in India. ध्यान रखिए, इंडिया में बताया जा रहा है 381 बिलियन पीपल जो है वो पॉवर्टी के, पॉवर्टी लाइन के नीचे आते हैं और इसलिए ये एक डेंजरस सिचुएशन है। Five out of six is from lower caste and tribe, और ये भी बताया गया है कि फाइव जो है, अगर सिक्स में देखा जाए तो फाइव जो है वो या तो लोअर कास्ट के या तो लोअर ट्राइब के हैं, तो ये भी एक बहुत ही बड़ी समस्या है, ठीक है, जो कि रिजर्वेशन बढ़ते जा रहा है फिर भी बेनिफिट नहीं मिल रहा है, ये ध्यान में रखने की बात है। Global multi dimensional poverty index जो है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एंड यूएनडीपी के द्वारा रिलीज़ किया जाता है। उसके अलावा अगर हम देखें मोस्ट पुअर कंट्रीज़ में इंडिया के बाद है नाइजीरिया, फिर पाकिस्तान, फिर इथोपिया, फिर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कैंगो, ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा, इंडिया के बाद है नाइजीरिया, फिर पाकिस्तान, फिर इथोपिया, फिर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कैंगो, क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। Second most poor country according to multi dimensional poverty index is Nigeria. Question of the day देख लेते हैं। इकोलॉजिकल थ्रेट रिपोर्ट अभी हाल में आया है, ये रिपोर्ट कौन निकालता है, जल्दी से इसका आंसर दें, और अगर आपको नहीं पता है तो कल के वीडियो में इसका आंसर ज़रूर बताया जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Daily update, easy and simple, to the point current affairs के लिए आप मेरे चैनल पे आ सकते हैं। Thank you.